Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे एसजीपायरिन टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक USE के बारे में, कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में Esgipyrin S P tablet use की जाती है। साथ ही जानेंगे उसके DOSE के बारे में, कितने DOSE में आप ये मेडिकेशन ले सकते हैं, उसके वार्निंग एंड SIDE EFFECTS की डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करें ऐप PHARMAROCKS या फिर हमें व्हाट्सएप करें मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। तो एसजीपायरिन के बारे में हम सीखे तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसके अंदर तीन अलग अलग दवाइयों का कॉम्बिनेशन है कि एक है उसके अंदर DICLOFENAC है, सेकंड है PARACETAMOL और तीसरा SERRATIOPEPTIDASE. और ये मैन्युफैक्चर करते हैं एबोट हेल्थ केयर लिमिटेड। तो मेडिसिन्स के बारे में डिटेल में जाने तो DICLOFENAC जो है वो पॉपुलर PAIN-KILLER दवाई है, PARACETAMOL जो है वो फीवर कम करने के मतलब कि बुखार की दवाई है, और SERRATIOPEPTIDASE के बारे में मैं आपको बता तो वो एक टाइप का प्रोटीन एंजाइम है कि जिसके पास एंटी इन्फ्लामेटरी एक्शन है। तो जब आप ये मेडिकेशन लेते हैं तो आपको तीन तरह के प्रॉब्लम में से जो है वो राहत मिलती है। एक तो बुखार में से, दर्द और दूसरा सूजन। तो जब भी ये मेडिकेशन आप लेते हैं तो ये मेडिकेशन क्या करती है, आपके शरीर के अंदर समझो कि दर्द है, बुखार है और सूजन है तो उसको कम करने का काम करती है। तो यहाँ पे उसका लेबल हम देखें तो एसजीपायरिन यहाँ पे लिखा हुआ है, हिंदी में भी लिखा है। एसपी का मतलब होता है कि इसके अंदर SERRATIOPEPTIDASE जो है वो प्रेजेंट है, और एसजीपायरिन एक कॉमन कॉम्बिनेशन है PARACETAMOL एंड DICLOFENAC का कि जो एबॉट हेल्थ केयर बनाते हैं, ये इसका ब्रांड नेम है। तो एबॉट हेल्थ केयर ने उसका ब्रांड नेम जो है वो लिखा है एसजीपायरिन, उसके अंदर SERRATIOPEPTIDASE होने के कारण पीछे जो है वो एसपी लिखा हुआ है। तो लेबल को डिटेल में देखें तो PARACETAMOL इसके अंदर कितना है तो तीन सौ पच्चीस मिलीग्राम जितना PARACETAMOL यहाँ पे ऐड है। यहाँ पे आप देखो कि तीन सौ पच्चीस एम जी है। DICLOFENAC जो है वो पचास एम जी जितना है और SERRATIOPEPTIDASE दस मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। फिर ये वेटरनरी USE के लिए नहीं है कि जो एनिमल्स के लिए USE की जाती है मेडिकेशन, वो पर्पज़ से आप उसको USE नहीं कर सकते। फिर कलर कौन सा उसके अंदर ऐड है तो टिटेनियम डाइऑक्साइड जो है वो और sunset yellow F C F जो कलर उसके अंदर ऐड किया गया है। शेड्यूल एच ड्रग है, इसलिए आप देखो कि इसके पैकिंग के ऊपर ये रेड लाइन आप देख सकते हैं, मतलब कि आपको जब भी इसको रिटेल में बेचते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही बेचना है। और एबॉट हेल्थ केयर की यहाँ पे जो है वो डिटेल दी हुई है।
तो इस तरह से उसका बैग जो है ब्लिस्टर पैकिंग रहेगा और इस तरह से टैबलेट्स जो है वो होती है। तो ये मेडिकेशंस के बारे में डिटेल में जाने तो कैसे काम करता है, तो ये मेडिकेशन क्या करती है कि जो पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो कुछ ऐसे मेडिएटर्स होते हैं, केमिकल जो रिलीज़ होते हैं, बुखार एंड इन्फ्लेमेशन के जो केमिकल्स जैसे कि खासकर जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स रिलीज़ होता है, तो इसके इफेक्ट को इनहिबिट करके ये मेडिकेशन काम करते हैं कि जिससे कारण आपको समझो कि पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है, वो कम करता है, बुखार है तो वो कम हो जाता है और शरीर में जो इन्फ्लेमेशन हो, सूजन हो, उसको भी कम करने का काम करता है ये Esgipyrin S P tablet. तो उसके पास ANALGESIC एक्टिविटी है, एंटीपायरेटिक एक्टिविटी है, anti inflammatory and pain killer के तौर पे ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। तो उसके डेली DOSE के हम बारे में हम जाने तो खासकर एक टैबलेट दिन में दो बार आप खा सकते हैं कि एक टैबलेट आप सुबह लेते हैं, एक रात को लेते हैं और दो टैबलेट के बीच में एटलीस्ट बारह घंटे का आप डिफरेंस रखें। और सीवियर कंडीशन है कि बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ज़्यादा पेन हो रही है, बुखार भी है, सूजन भी काफ़ी ज़्यादा है शरीर में, तो उस वक्त आप एक टैबलेट दिन में तीन बार ले सकते हैं और वो हर आठ घंटे पर पेशेंट खा सकता है। तो उसकी इंडिकेशन हम देखें तो एसजीपायरिन टैबलेट कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस के लिए USE की जाती है। तो सभी तरह के जो दर्द होते हैं कि चाहे आपको दांत में दर्द हो रहा है तो उस वक्त भी ये मेडिकेशन खा सकते हैं, आपको जॉइंट पेन हो रहा है तो उसमें भी आप खा सकते हैं, मसल्स पेन में खा सकते हैं, बुखार के दौरान भी पेशेंट ले सकते हैं। फिर बोन फ्रैक्चर हुआ है उसके दौरान भी अगर आपको काफ़ी दर्द है, सूजन है शरीर में, तो उसको कम करने के लिए ये मेडिकेशन ली जा सकती है। मसल्स में क्रैम्प से जॉइंट पेन हो रहा है तो उसमें भी ये मेडिकेशन यूज़फुल साबित होती है। फिर शरीर की ऐसी कंडीशन की जहाँ पे सूजन भी है और दर्द ही है, जैसे कि आर्थराइटिस की कंडीशन की, चाहे वो ऑस्टियो आर्थराइटिस हो या फिर रूमेटॉइड आर्थराइटिस में ये मेडिकेशन खा सकते हैं। एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस में भी पेशेंट ये मेडिकेशन ले सकते हैं। तो मेंस्ट्रुअल क्रैम्प हो, डेंटल पेन, नी जॉइंट का पेन हो, शॉर्ट टर्म पेन हो, किडनी स्टोन के दौरान आपको दर्द हो रहा हो, तो सभी में Esgipyrin S P tablet आप खा सकते हैं। अब ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको कुछ SIDE EFFECTS हो सकती है कॉमन, जैसे जैसे कि नोजिया, वॉमिटिंग, उल्टी होना, पेट में दर्द होना, स्किन के ऊपर कोई एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है कि अगर आपको PARACETAMOL की एलर्जी है या फिर आपको एसिक्लोफेनिक या फिर DICLOFENAC की एलर्जी है, या फिर जो प्रोटीन एंजाइम उसके अंदर प्रेजेंट है SERRATIOPEPTIDASE, उसकी एलर्जी है। कुछ लोग मसल्स एंड जॉइंट पेन जैसा फील करते हैं ये मेडिकेशन लेने के बाद। पुअर एपेटाइट मतलब कि आपकी भूख जो है वो कम हो जाएगी, पेट में एसिडिटी जैसा आप फील करोगे, कफ कुछ लोगों को होता है, और और डायरिया जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट ये मेडिकेशन कर सकती है। तो ये मेडिकेशन की कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट हम देखें तो मैं ये मेडिकेशन अगर समझो कि आप लंबे समय तक लेते हैं, हाई DOSE में खाते हैं, तो आपको स्टमक अल्सर हो सकता है, पेट में अल्सर हो सकता है, आपके हार्ट बीट्स इरेगुलर हो सकते हैं और लीवर ख़राब कर सकती है ये मेडिकेशन अगर आप लंबे समय तक हाई DOSE में लेते हैं। किडनी डिसीज़ करवा सकती है, ब्लड क्लोटिंग की जो प्रोसेस है उसको डिस्टर्ब करवा सकती है। एंड ऐसे पेशेंट की जिसको ऑलरेडी हार्ट का प्रॉब्लम है, किडनी ख़राब है या फिर लीवर फेलियर के पेशेंट से, उनको मेडिकल सुपरविजन में प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ ही ये मेडिकेशन लेनी चाहिए या फिर उसको अवॉइड करें। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो अगर आपको एलर्जी है non steroidal anti inflammatory drugs की तो ये मेडिकेशन आप ना खाएं। अगर आप आइकेमिक हार्ट डिसीज़ के पेशेंट है, बाईपास सर्जरी कराई है, ब्लड सर्कुलेशन रिलेटेड आपको शरीर में कोई प्रॉब्लम है, आपके शरीर में ऑलरेडी पेप्टिक अल्सर है जैसे कि गैस्ट्रिक अल्सर है, स्टमक अल्सर है, डिओडिनल अल्सर है या फिर इसोफेगस के अंदर आपका अल्सर है, तो ये मेडिकेशन आप ना खाएं। फिर आपका लीवर ऑलरेडी ख़राब है, एबनॉर्मल लीवर फंक्शन टेस्ट आया है, आपका किडनी अच्छे से काम नहीं कर रही, तो भी Esgipyrin S P tablet को USE ना करें। बच्चों में इसको अवॉइड करें एंड प्रेगनेंसी के दौरान भी आप उसको ना खाएं, because इसके अंदर प्लेन PARACETAMOL नहीं है, कॉम्बिनेशन में DICLOFENAC भी है एंड SERRATIOPEPTIDASE भी है। तो अगर प्रेगनेंसी में आपको बुखार वगैरह है, दर्द है, तो सिर्फ और सिर्फ आप PARACETAMOL ले सकते हैं, बट ये कॉम्बिनेशन USE ना करें। फिर किसी को ब्लीडिंग प्रॉब्लम है तो भी ये मेडिकेशन को USE नहीं करनी चाहिए। अब ये दवाई दूसरी दवाइयों के साथ इंटरेक्शंस करती है, जैसे कि एस्पिरिन के। अगर एस्पिरिन के साथ आप ये मेडिकेशन खाते हैं तो ये ड्रग ड्रग इंटरेक्शन करेगी, आइबुप्रोफेन के साथ इंटरेक्शंस करती है, cyclosporine, tacrolimus, lithium, digoxin, warfarin, methotrexate, magnesium hydroxide, ketoconazole, miconazole, fluconazole, voriconazole जैसे एंटीफंगल्स के साथ भी करती है। फिर एमियोडेरोन है, और सल्फी पायराजोन है, metoclopramide, domperidone, cholestyramine, imatinib, chloramphenicol, mifepristone, anti diabetic drugs and anti hypertensive. तो ये सभी अलग अलग टाइप के जो ड्रग्स हैं उनके साथ एसजीपायरिन जो है वो इंटरेक्शंस करते। तो ये दवाइयों का कॉम्बिनेशन आप कभी भी ना करके, अगर आप एस्पिरिन खा रहे हैं तो साथ में एसजीपायरिन एसपी टैबलेट ना खाएं। अगर आप एंटी डायबिटिक कोई दवाइयाँ ले रहे हैं तो उसके साथ भी कॉम्बिनेशन में ये मेडिकेशन नहीं लेनी चाहिए।
तो ऐसे ही डिटेल में सीखे मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बेसिक USE के बारे में कि जैसे आज हमने यहाँ पे एसजीपायरिन एसपी की डिटेल स्टडी की, उसका USE जाना, उसका DOSE, उसके साइड इफेक्ट, WARNING. तो ऐसे ही बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऐप पर, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.